Hello everyone, welcome to all of you. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है lets study india. तो फ्रेंड्स, कल की वीडियो में हमने लाइकेंस के बारे में थोड़ी सी बेसिक चीज़ें देख ली थी कि लाइकेंस क्या होते हैं, इनका जनरल कैरेक्टर्स कैसा होता है, ये जो है कि क्लासिफिकेशन के बारे में हमने देखा था कि एस्कोलाइकेन क्या होता है, बेसिडियोलाइकेन्स क्या होते हैं, ड्यूट्रोलाइकेन्स क्या होते हैं। उसके बाद हमने होमो आइसोमेरस, हेट्रो आइसोमेरस जैसी चीज़ें देखी थी। मैंने आपको एक हाउस वाइफ या हस्बैंड वाइफ के बेसिक पे एक स्टोरी भी बताई थी, तो वो सारी चीज़ें हमने देख ली थी। आज की जो वीडियो है इसमें हम लोग देखने वाले हैं किसके बारे में, <clears throat> एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में देखने वाले हैं कि जो जो लाइकेंस होती है इनकी एक्सटर्नल जो मॉर्फोलॉजी होती है वो कैसी होती है, क्रिस्टोस, फोलियोज और फ्रुटिकोज जो लाइकेंस होते हैं वो क्या होते हैं, उनमें क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं। इसके बारे में मैंने थोड़ा सा आपको जनरल इंट्रोडक्शन में बताया था कि बोला था कि जब हम डिटेल में पढ़ेंगे तो हम इसके बारे में देखेंगे। तो इनके फिगर के साथ हम लोग देखेंगे कि दोनों में क्या, तीनों में क्या डिफरेंसेस हैं, वो किस तरीके से एक दूसरे से अलग हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे इसका रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल कैसे होता है, सेक्सुअल कैसे होता है। तो ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में देखेंगे और लास्ट में क्या देखेंगे, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इनके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with the topic of the external morphology of the lichens. तो सबसे पहली बात मैंने आपको बताया था कि इनकी बॉडी क्या होती है, थैलॉइड होती है, मतलब कि no true differentiation between root, stem and leaf. Root, stem और लीफ के बीच में कोई भी ट्रू डिफरेंशिएशन देखने को नहीं मिलती है। What with irregular in shape, इनका जो शेप होता है वो इरेगुलर होता है। It is usually grey and greyish colour. Colour के बारे में बात की गई क्योंकि एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी आप देखते हैं तो कलर वगैरह तो आपको देखनी पड़ेगी। तो ये मोस्टली ग्रे और ग्रेइश कलर की होती है और कुछ स्पीसीज पे कुछ अलग कैरेक्टर भी देखने को मिलते हैं, जैसे आपको रेड, ऑरेंज, येलो, ब्राउन ये सारी चीज़ें भी देखने को मिलती है, पर मोस्टली ये क्या ग्रे या ग्रेइश ग्रीन कलर के होते हैं। <clears throat> The following three type of the uh, lichens has been recognized on the basis of their external morphology. इनकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के हिसाब से आपको फॉलोइंग थ्री टाइप्स के लाइकेंस देखने को मिलते हैं। सबसे पहला क्या है, क्रस्टोस लाइकेंस, फोलियोज lichen और फ्रुटिकोज lichen. क्रस्टोस lichen का मतलब होता है, देखिए मैं आपको यहाँ पे थोड़ी थोड़ी चीज़ें बताती हूँ, उसके बाद हर एक हर एक जो टाइप का जो मॉर्फोलॉजी है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो क्रस्टोस लाइकेंस क्या होते हैं, ये बिल्कुल जो आपका सरफेस है, जो सबस्ट्रेशन पे जो ये अटैच्ड है उस पर बिल्कुल एकदम सटे होते हैं, बाहर से आपको कोई उभार देखने को नहीं मिलेगा। जब इनमें फ्रूटिंग बॉडी बनती है, जब ये रिप्रोड्यूस करते हैं, तब इनमें थोड़े बहुत उभार आपको देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके का जो lichen होता है इसको कहते हैं क्रस्टोस lichen. क्रस्टोस याद कर सकते हैं, ये बहुत टाइटली बाइंड होता है, जो सबस्ट्रेशन होता है उसके बहुत कस के बाइंड होता है, क्रस्टोस कस के बाइंड होता है। तो उस तरीके से याद कर सकते हैं कि क्रस्टोस lichen जो होता है वो बहुत टाइटली बाइंड होता है, किसके द्वारा, जो आपका सबस्ट्रेटम है उससे बहुत टाइटली बाइंड होता है। उसके बाद फोलियोस क्या है, हल्का हल्का फूला फूला सा, बहुत ज़्यादा नहीं, सबस्ट्रेटम से अटैच है, लेकिन किसके द्वारा अटैच है, राइजॉइड या राइजीन्स के द्वारा, उसके जो रूट्स लाइक जो स्ट्रक्चर है उससे अटैच है, बिल्कुल क्रस्ट लाइक एकदम कस के नहीं पकड़ा हुआ है, थोड़ा थोड़ा मतलब कि रूट्स के मतलब कि उसके जो राइजॉइड्स हैं उसके द्वारा अटैच्ड है। तो ये इसमें क्या थोड़े फुली फुली से स्ट्रक्चर्स होते हैं, थोड़े से उभार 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 आपको देखने को मिलेंगे। और लास्ट में क्या है, फ्रूटिकोज लाइकेंस। फ्रूटिकोज का मतलब क्या कि ये हैंग करने वाले इसके स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब जैसे कि ट्रू डिफरेंशिएशन तो नहीं होता रूट लीफ और स्टेम, लेकिन आपको क्या होंगे, पतले पतले नेट लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे, पत, वो जो हैंग करते हुए स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे सबस्ट्रेटम से। तो इस तरीके से तीनों में डिफरेंस है। <clears throat> मैं आपको पहले फिगर दिखाती हूँ तीनों के, उसके बाद हम लोग जो है कि देखेंगे। तो फिगर को थोड़ा छोटा कर देते हैं। देखिए जो आपका पहला वाला है ये है आपका क्या, क्रुस्टोस lichen. देखिए कितनी टाइटली जो है बाइंड है, ये आपका सबस्ट्रेटम आपको दिखाई दे रहा है और इस पर ये कितनी टाइटली जो है कि आपको लाइकेंस बाइंड हुए दिख रहे हैं। तो इस तरीके का जो लाइकेंस होता है उसको कहते हैं क्रुस्टोस, मतलब बहुत कस के बाइंड करने वाला, जो सबस्ट्रेटम से है उसका अडहेरेशन जो है बहुत टाइट होता है। उसके बाद फोलियोज क्या है, इसमें हल्का हल्का लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है, इस तरीके से इरेगुलर शेप में लीफ लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है और ये थोड़ा सा फ्लोफी फ्लोफी, आप फोलियोज से याद कर सकते हैं तो थोड़ा बहुत फुला फुला सा होता है। और लास्ट में आपका क्या आता है, फ्रूटिकोज लाइकेंस आता है। देखिए इसमें नेट लाइक स्ट्रक्चर जो है हैंग करते हुए आपको दिख रहे होंगे। ये ट्रू डिफ्रेंसिएशन नहीं है ब्रांचेस जैसा, बट इनके जो प्लांट होते हैं वो इस तरीके से होते हैं कि इनमें हैंग लाइक हैंग होते हुए स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। तो ये मेन डिफरेंस है तीनों के बीच में। देख लेते हैं तीनों को एक एक करके। सबसे पहले क्या है, क्रुस्टोस लाइकेंस है। क्रुस्टोस lichen में क्या है कि thallus is very closely adhere, appearance is it woolly और the partially embedded on the substratum. थोड़ी सी स्लाइड बड़ी कर ली जाए, स्लाइड बहुत छोटी हो गई है, ठीक है। जो क्रुस्टोस लाइकेंस है, ये जो लाइकेंस है ये क्या करते हैं, बहुत क्लोजली अडहेयर होते हैं अपने सबस्ट्रेटम से। It is woolly और पार्शियली एम्बेडेड सबस्ट्रेटम। ये पूरी तरीके से या पार्शियली तरीके से अपने सबस्ट्रेटम से बहुत टाइटली अटैच होते हैं, बहुत टाइटली अडहेयर होते हैं। And in later case only fruiting body are visible above the surface of the substratum. Last में जैसे जब फ्रूटिंग बॉडी वाले स्टेज आता है, जब ये रिप्रोड्यूस करते हैं, जो फ्रूटिंग बॉडी बनती है उस स्टेज में क्या होता है कि ये क्या करते हैं, सबस्ट्रेटम से इनके सरफेस के ऊपर ये विजिबल होते हैं। एग्जाम्पल क्या है, लेकनोरा, लेसीडिया और ग्राफिक्स, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट में क्या है, आपको फोलियोज के बारे में बात करनी है कि फोलियोज लाइकेंस क्या होते हैं। आपकी फोलियोज लाइकेंस क्या होते हैं, तो फोलियोज lichen क्या है, these lichen are flat with fee leaf like structure. ये होते हैं फ्लैट होते हैं सरफेस पे, लीफ लाइक और लोब्ड स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होते हैं थैलस पे। They are attach to the substratum और ये सबस्ट्रेटम से अटैच होते हैं with the help of the rhizoid. किसकी सहायता से, राइजॉइड से, लाइक राइजीन्स। राइजॉइड्स ट्रू राइजॉइड इसमें प्रेजेंट नहीं होते, राइजॉइड्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिसे कहते हैं राइजाइड राइजीन्स, उसके द्वारा अटैच होते हैं। मतलब कि इनका जो इस तरीके से थैलस है, मान लीजिए इस तरीके से इसका थैलस है, तो इसके नीचे जो है इस तरीके से छोटे छोटे जो है रूट लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, जिसके द्वारा ये सबस्ट्रेटम से अटैच होते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं राइजीन। एग्जाम्पल क्या है, पार्मेलिया कोलियामा।
कोलिमा कहते सकते हैं आप इसको। तो इस तरीके से फोलियोज lichen हो गया। नेक्स्ट में हम देखते हैं फ्रूटिकोज लाइकेंस क्या होते हैं। फ्रूटिकोज lichen का क्या मतलब है? <clears throat> Fruticose lichen, these are the shrubby lichens. ये जो है श्रब जैसे लाइकेंस होते हैं, थोड़े थोड़े श्रबी जैसा अपीयरेंस, मतलब श्रब जैसा अपीयरेंस होता है, वुड नहीं होता, हल्का हल्का जो है कि थोड़ा इसमें लीफ जैसा थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा डिफ्रेंसिएशन देखने को मिलता है। ये हैंग करते हुए है with a well developed shrub like cylindrical and branch thallus. इनकी जो है सिलेंड्रिकल और ब्रांच थैलस होती है। दे ग्रो इरेक्ट, ये सीधा भी ग्रो कर सकते हैं, हैंग भी कर सकते हैं फ्रॉम the substratum. Substratum से the plant body is attach to the substratum. जो प्लांट बॉडी है वो सबस्ट्रेटम से अटैच होती है with the help of basal mucilaginous disc. इसके नीचे क्या होती है, एक बेसल, इसके नीचे जो है म्यूसिलेजिनस डिस्क होती है, उसके द्वारा ये अपने सबस्ट्रेटम से अटैच होता है। एग्जाम्पल क्या है, इलेक्टोनिया, क्लेडोनिया, यूसनिया एक्सेट्रा। तो इस तरीके से इसका ये है। अब नेक्स्ट में हमको क्या देखना है, इनका इंटरनल स्ट्रक्चर। अब किसी के बाहर के बा-, बाहर बाहर उसकी बात करेंगे तो घर में भी तो उसकी बात करनी पड़ेगी, अंदर का उसका स्ट्रक्चर कैसा है। तो अंदर के स्ट्रक्चर में अगर आपको लिखना है कि इंटरनल स्ट्रक्चर अगर एग्जाम में आता है तो आपको दो प्रकार के मैंने बताए थे कि थैलस में एल्गी और फंगी के अरेंजमेंट के हिसाब से दो प्रकार के लाइकेंस होते हैं। एक क्या बताया था होमो आइसोमेरस, दूसरा क्या बताया था हेटेरो आइसोमेरस। क्या क्या बताया था, एक बताया था हमने होमो आइसोमेरस, होमो, होमो आइसोमेरस, और दूसरा क्या देखा था हमने, दूसरा देखा था हेटेरो आइसोमेरस, हेटेरो आइसोमेरस। तो जो होमो आइसोमेरस था उसमें क्या चीज़ें थी, होमो आइसोमेरस में जो चीज़ें थी वो इसलिए था कि इसमें हमने देखा था कि जो एसोसिएशन होता है, जो फंगी और एल्गी का जो एसोसिएशन होता है, फंगी एंड एल्गी क्या होती हैं, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती हैं, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती हैं। जब ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती है तो इस प्रकार का जो अरेंजमेंट होता है उसको कहते हैं होमो आइसोमेरस। तो अगर हमको होमो आइसोमेरस की इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में बात करनी है तो हम क्या ही बात करेंगे, हम बस इतना कह सकते हैं कि home, uh, in this type of the internal, मतलब in this type of the lichens, the arrangement of the fungal or algal component are equally distributed, no true differentiation of the zonal parts are visible. तो ये होमो आइसोमेरस में लिख सकते हैं। हेटेरो आइसोमेरस में क्या लिख सकते हैं कि हेटेरो आइसोमेरस में हम लिख सकते हैं कि हेटेरो आइसोमेरस जो है उसमें क्या होता है कि डिफरेंशिएशन होता है बिटवीन लेयर्स। क्या क्या डिफरेंशिएशन होता है कि सबसे ऊपर वाली जो लेयर होती है सबसे नीचे वाली जो लेयर होती है उसको कहते हैं कि ये क्या है, अपर कॉर्टेक्स है, लोअर कॉर्टेक्स है। क्या है, अपर कॉर्टेक्स है और लोअर कॉर्टेक्स। इसको इरेज करके एक बार मैं आपको बताती हूँ। देखिए अगर हमको अरेंजमेंट की बात करनी हो तो हमारे पास जो सबसे ऊपर वाली जो लेयर है, मान लीजिए इस तरीके से थोड़ा बना लेते हैं, तो सबसे ऊपर वाली लेयर है वो हमारी क्या है, अपर कॉर्टेक्स है। और उसी तरीके से हमारे पास एक नीचे लेयर है जो कि क्या है, लोअर कॉर्टेक्स है। हमारे पास एक अपर कॉर्टेक्स है और एक क्या है हमारे पास, लोअर कॉर्टेक्स है।
आपने कभी सोचा है, जब तक मैं फिगर बता, बना रही हूँ तब से एक क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ, आपने पढ़ा है कि जो लाइकेंस होते हैं वो पॉल्यूशन के लिए बहुत सेंसिटिव होते हैं, आप सबने पढ़ा है, पढ़ा है ना? तो जब ये पॉल्यूशन के लिए सेंसिटिव होते हैं तो क्यों ऐसा होता है, क्यों ये पॉल्यूशन के लिए इतने सेंसिटिव होते हैं? क्योंकि इनके पास बाहर ऐसी कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, बाहर ऐसी कोई प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं होती जो कि ऐसे पॉल्यूशन को इनकी प्लांट बॉडी को अफेक्ट करने के, इनके प्लांट के सेल को अफेक्ट करने में रोक सके। जैसे प्लांट, जैसे प्लांट सेल की बात करें तो उसके बाहर क्या है, सेलुलोजिक सेल वॉल, हमारे बॉडी के बाहर क्या स्किन है। उसी तरीके से इनके पास ऐसे कोई कवरिंग नहीं होती, कोई एपिडर्मिस नहीं होती, ऐसी चीज़ें नहीं पाई जाती जिसकी वजह से जो गैसेस हैं, जो कि हार्मफुल गैसेस हैं, उनकी एंट्री प्लांट के अंदर, लाइकेंस के अंदर रुक सके। इसलिए क्या होता है कि कोई भी पोल्यूशन, कोई भी हार्मफुल जो गैसेस होती हैं वो आसानी से इनकी बॉडी को हार्म कर सकती हैं, इसलिए ये ऐसे इन्वायरमेंट में पाए नहीं जाते। तो अब याद रहेगा ना कि क्यों एस ओ टू या कोई क्यों एयर पोल्यूशन में ये एडजस्ट नहीं कर पाते। ड्राइएस्ट कंडीशन में कर सकते हैं, वेटेस्ट कंडीशन में कर सकते हैं, लेकिन पोल्यूशन की कंडीशन में नहीं कर सकते। तो वो तो ठीक है, बता दिया मैंने। अब आगे का फिगर ड्रॉ करते रहते हैं। अपर कॉर्टेक्स हो गया, लोअर कॉर्टेक्स हो गया। अब इसके बाद क्या है, बीच में आती है आपकी एल्गल जोन। इसके बाद फर्स्ट लेयर जो है कि ये है आपकी अपर कॉर्टेक्स, अपर कॉर्टेक्स, और ये वाली जो रीजन है ये क्या है, लोअर कॉर्टेक्स। जो ऊपर है वो अपर कॉर्टेक्स, जो नीचे कॉर्टेक्स है वो लोअर कॉर्टेक्स। इसी लोअर कॉर्टेक्स से नीचे से क्या निकली होती है, इसी लोअर कॉर्टेक्स के नीचे से निकली होती हैं रूट लाइक स्ट्रक्चर्स, जिसे राइजीन्स कहते हैं। रूट लाइक स्ट्रक्चर यहीं से निकली होती है, किसको क्या कहते हैं, राइजीन्स कहते हैं। अब बीच में आपको क्या देखने को मिलता है, बीच में आपको देखने को मिलता है एल्गल जोन। बीच में आपको देखने को क्या मिलता है, एल्गल जोन, एल्गी वाला जोन। और एल्गल जोन के बाद अब देखिए ये भी कॉन्सेप्ट वाली बात है कि एल, जैसे आप एग्जाम में अगर भूल जाएं कि एल्गल जोन ऊपर था कि क्या ऊपर था, तो एल्गल जोन अगर ऊपर याद रखने का मतलब क्या है कि पहले कॉर्टेक्स एक कवरिंग है, उसके बाद एल्गल जोन है। एल्गल जोन क्यों है, क्योंकि एल्गल जोन जो होती है वो क्या करती हैं, फोटोसिंथेसिस करती हैं। तो फोटोसिंथेसिस करने के लिए इसके सन के लाइट के डायरेक्ट कांटेक्ट में तो आना पड़ेगा ना, ये नहीं कि नीचे रख देंगे तो फिर वो लाइट फोटोसिंथेसिस कर लेगी, तो इसको ऊपर रखा जाता है। उसके बाद क्या है, मेड्यूला वाला रीजन। इसमें क्या है, फिलामेंट की पतली पतली जो है माइसीलियम प्रेजेंट होती है, जो कि क्या बनाती हैं, मेड्यूला लाइक रीजन। इसमें क्या होता है, गैसेस एक्सचेंज वगैरह आसानी से जाता है, इससे भी गैसेस एक्सचेंज होता है। इसमें फंगी की जो कम-, अ, फंगी की जो माइसीलियम है वो डिस्ट्रीब्यूट रहती है। तो क्या है, सबसे ऊपर क्या है, लोअर और अपर लोअर क्या है आपके माइसीलियम के बने हुए क्या है, कॉर्टेक्स हैं। उसके बाद एल्गल कंपोनेंट है, उसके बाद फंगल कंपोनेंट है। तो मेजोरिटी ऑफ the जो पार्ट है वो फंगल कंपोनेंट से ही मिलके बना होता है। तो <clears throat> वही चीज़ यहाँ पे दिया है कि upper cortex, algal cortex, medulla और लोअर कॉर्टेक्स। तो इसके बारे में आपको अपने वर्ड में लिखना है।
अगर आप लिखते हैं तो आप हमको कमेंट बॉक्स में भी अगर आप चाहें तो टाइप करके सेंड कर सकते हैं कि अपर कॉर्टेक्स के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें, एल्गल कॉर्टेक्स के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें, मेड्यूला के बारे में भी और लोअर कॉर्टेक्स के बारे में। मैंने जान से यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है क्योंकि मुझे जानना था कि आप लोग कितना ज़्यादा इंग्लिश में लिख सकते हैं सेंटेंस को टाइप करके। अगर आप हमारे इंस्टाग्राम वाली जो आईडी है वहाँ पे लॉगिन है तो वहाँ पे भी सेंड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप कमेंट बॉक्स में भी सेंड कर सकते हैं। चलिए, तो अब ये हो गई हमारी इंटरनल और एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात। अब हम बात करते हैं रिप्रोडक्शन की। तो लाइकेंस में जो रिप्रोडक्शन होता है वो दो टाइप्स के होता है, एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दूसरा क्या होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब कि no fusion of gamete, no fusion of gamete, इसमें गैमेट का फ्यूजन नहीं होता है। जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, fusion of gametes occur, fusion of gametes, इसमें क्या होता है गैमेट्स का फ्यूजन होता है, जबकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेट का फ्यूजन नहीं होता। ये इन दोनों के बीच का मेन डिफरेंस है। कभी-कभी लोग कह देते हैं कि जिसमें एक इंडिविजुअल इन्वॉल्व रहता है उसको एसेक्सुअल कहते हैं, जिसमें दो इंडिविजुअल इन्वॉल्व रहता है उसको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो ये कहीं कहीं गलत हो जाता है। जैसे आपने टीनिया सोलियम अगर पढ़ा होगा जूलॉजी में, तो वो एक ऐसा मेंबर है जिसके अंदर मेल फीमेल दोनों कैरेक्टर, दोनों पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं। हम फ्लावर ले सकते हैं, एक ही फ्लावर में मेल फीमेल दोनों प्रेजेंट होते हैं। तो आपको अगर कोई पूछे कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को शॉर्ट में डिस्क्राइब करो, तो आप बोलेंगे कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो रिप्रोडक्शन होता है जिसमें क्या होते हैं कि जिसमें सिर्फ फ्यूजन ऑफ गैमेट्स नहीं होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो रिप्रोडक्शन होता है जिसमें फ्यूजन ऑफ गैमेट्स होते हैं। ठीक है, आगे क्या देखते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कुछ टाइप्स आपको देखने हैं। फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन हमने बहुत बार पढ़ लिया कि बैक्टीरिया में फ्रेगमेंटेशन, इसमें फ्रेगमेंटेशन, उसमें फ्रेगमेंटेशन। तो फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है कि जो बॉडी है उसका कुछ हिस्सा टूट के अलग हो जाता है, अलग हो जाता है, जिसकी वजह से वो एक नया थैलस बना लेता है। तो यहाँ पे क्या होगा, फ्रेगमेंटेशन होगा। तो लाइकेन्स में फंगी के साथ एल्गी का भी कुछ पार्ट जो है अलग हो जाता है और वो ग्रो करके एक नया थैलस बनाते हैं। तो ये हो गया फ्रेगमेंटेशन। उसके बाद क्या दिया, सोरिडियम। आपने बडिंग पढ़ा ना, बडिंग, जैसे कि हमने क्या पढ़ा था कि मदर सेल होती है, इस तरीके से कोई मदर सेल होती है, उसमें इस तरीके के कुछ आउटग्रोथ निकलने लगते हैं, फिर ये आउटग्रोथ लास्ट में क्या होती है, मदर सेल से अलग हो जाती है और एक सेल से दो सेल का फॉर्मेशन हो जाता है, एक सेल से क्या होता है, दो सेल के फॉर्मेशन हो जाते हैं। तो ये हो गया बडिंग। उसी तरीके से जब लाइकेंस है, मान लीजिए ये लाइकेंस की कोई थैलस है, इसको मैं इरेज कर देती हूँ। मान लीजिए कि ये लाइकेंस की कोई थैलस है, ये लाइकेंस की कोई थैलस है और इसके ऊपर जो है इस तरीके से उभार बनने लगे और लास्ट में क्या है कि ये उभार जो है, लास्ट में क्या है, ये उभार जो है अलग हो जाए मदर थैलस से, जो मदर थैलस से उससे ये उभार अलग हो जाए और ये उभार जो है बाद में जाके इसमें एल्गी भी है, इसमें फंगी भी है, बाद में जाके एक नया थैलस बना लेता है। तो इस प्रकार का जो रिप्रोडक्शन होता है उसको कहते हैं soredium. Soredium is a type of the asexual reproduction in found is the lichens when the outgrowth or bud like growth occurs in the thallus of the lichens and at last the bud is separate from the mother thallus and grow as a new thallus is called This type of the asexual reproduction is called a soredium. ठीक है, और वो जो गोला सा स्ट्रक्चर बनता है उसको कहते हैं सोरिडियम। अब हम देखते हैं इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। कुछ और भी प्रकार के स्टीडियम और कुछ और प्रकार के सेक्सुअल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको मेनली यही पढ़ना है। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए पहले आपको मैं समझा देती हूँ कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। देखिए, मैंने जब आपको जनरल कैरेक्टर पढ़ाया था इसके प-, फर्स्ट पार्ट में, तो वहाँ पे क्या था, स्पर्मेटोगोनियम जो था वो मेल पार्ट था, कार्पोगोनियम जो था वो फीमेल पार्ट था। तो मैंने बताया था कि जो स्पर्मेटोगोनियम होते हैं उसमें क्या होते हैं कि मेल स्पर्मेटिया का फॉर्मेशन होता है, स्पर-, स्पर्मेटिया का फॉर्मेशन होता है। तो स्पर्मेटोगोनियम क्या है, मेल जो पार्ट है उसको स्पर्मेटोगोनियम कहते हैं, फीमेल जो पार्ट है उसको कहते हैं कार्पोगोनियम। स्पर्मेटोगोनियम में जो इस तरीके से सेल दिख रही हैं, इस तरीके से जो सेल दिख रही हैं, इससे क्या बनता है, इस पे बनता है स्पर्मेटिया बनता है। इस पर स्पर्मेटिया का फॉर्मेशन इससे स्पर्मेटेंजियम में होता है, स्पर्मेटिया का फॉर्मेशन। स्पर्मोगोनियम के अंदर क्या होता है, स्पर्मेटियम होता है, स्पर्मेटियम से जो है स्पर्मो, स्पर्मेटिया का फॉर्मेशन होता है। ये जो स्पर्मिया, स्पर्मेटिया जो बनते हैं ये इस होल द्वारा, ऑस्टिया द्वारा सेल से बाहर, मतलब कि इस थैलस से बाहर निकलते हैं, और अगर किसी तरीके से ये ट्राइकोगाइनी पे पहुंच जाते हैं, ये ट्राइकोगाइनी पे पहुंच जाते हैं, तो इस ट्राइकोगाइनी से ये क्या होते हैं, यहाँ से एब्जॉर्ब जाते हैं और धीरे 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 जाके जो लास्ट में आपका जो एस्कोगोनियम वाला जो हिस्सा है वहाँ पे पहुंच जाते हैं। एस्कोगोनियम वहाँ पे मतलब जहाँ पे आपकी, अ, जो आप कह सकते हैं कि जो फीमेल का जो गैमेट्स है वो प्रेजेंट होता है। क्या होता है कि मेल जो पार्ट होता है उसको स्पर्मेटोगोनियम कहते हैं। स्पर्मेटोगोनियम में जो एक मेल का इंडिविजुअल होता है, जैसे कि हम क्या कहते हैं कि पूरा जो फ्लावर में मेल होता है उसको कहते हैं एंड्रोशियम, और उस एंड्रोशियम का जो एक मेंबर होता है, एक जो एंड्रोशियम होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्टेमन कहते हैं। उसी तरीके से जो पूरा स्ट्रक्चर है उसको कहते हैं स्पर्मेटोगोनियम, और इस स्पर्मेटोगोनियम में जो इंडिविजुअल है उसको कहते हैं स्पर्मेटियम। इस स्पर्मेटियम में किसका फॉर्मेशन होता है, स्पर्मेटिया का। जैसे कि वहां पे एक स्टेमन में फॉर्मेशन किसका होता था, पोलन का, उसी तरीके से यहाँ पे फॉर्मेशन होता है किसका, स्पर्मेटिया का। ये स्पर्मेटिया अगर ट्राइकोगाइनी तक पहुंच जाते हैं, मतलब फीमेल पार्ट तक, जैसे वहां पे क्या पोलन पहुंचता था स्टिग्मा पे, तो यहाँ पे अगर फीमेल पार्ट पे पहुंच जाते हैं तो ये ट्राइकोगाइनी फिर लास्ट में एस्कोगोनिया में पहुंचते हैं, और यहाँ पे एस्कोगोनिया में मेल और फीमेल जो गैमेट्स हैं, ये मान लीजिए मेल गैमेट्स हैं, ये मान लीजिए मेल गैमेट्स और ये फीमेल गैमेट्स हैं। इसका क्या होता है, इन लोगों का फ्यूजन होता है और यहाँ पे जाइगोट्स बनते हैं। जाइगोट क्या होता है, टू एन, क्योंकि ये एन है और ये एन है, दोनों को मिला के क्या बनेगा, टू एन। अब जो हमारा जाइगोट टू एन है, ये जाइगोट कहाँ जाता है, ये जाइगोट जाता है, अ, रिडक्शनल डिवीजन में। मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि ये हमारा मेल था और ये हमारी फीमेल थी, मान लीजिए ये हमारा मेल था और ये हमारी जो है फीमेल थी। इन दोनों ने रिप्रोड्यूस, इन दोनों का फर्टिलाइजेशन हुआ और जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ। जाइगोट क्या हो गया, टू एन हो गया। अब ये जाइगोट जाएगा रिडक्शनल डिवीजन में और एक सेल से क्या बनेंगे, चार सेल्स बनेंगे। एक सेल से क्या बनेंगे, चार सेल्स बनेंगे। और इनकी प्लॉइडी क्या होगी, एन हो जाएगी। इनकी प्लॉइडी क्या हो जाएगी, एन हो जाएगी, क्योंकि ये कहाँ गए हैं, रिडक्शनल डिवीजन में। कौन से डिवीजन में, रिडक्शनल डिवीजन। रिडक्शनल डिवीजन का मतलब number of chromosome of the mother cell become half in the daughter cell. जो मदर सेल का जो क्रोमोसोम नंबर था वो डॉटर सेल में आने के बाद आधा हो जाता है, रिडक्शनल डिवीजन, जिसे हम लोग कहते हैं मियोसिस, जिसे हम लोग कहते हैं मियोसिस। मियोसिस को क्या कहते हैं, रिडक्शनल डिवीजन, और माइटोसिस को क्या कहते हैं, इक्वेशनल डिवीजन। तो अब यहाँ पे चार जो बन जाती हैं ये एस्कस मदर सेल्स हैं। इन एस्कस मदर सेल से क्या बनता है, इन एस्कस मदर सेल से फिर जब यहाँ पे होता है इक्वेशनल डिवीजन, या जिसे हम कहते हैं माइटोसिस या फिर इक्वेशनल डिवीजन। माइटोसिस होने के बाद यहाँ पे जो है एक सेल से दो सेल्स बनते हैं, तो यहाँ पे एक बन गया, इनके बीच में जो है कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट नहीं बनते, सिर्फ सेल्स में न्यूक्लियस बनते हैं। चार, पाँच, छः, सात और आठ, इस तरीके से जो है आठ सेल्स बनती हैं और ये सेल ब्रस्ट करती हैं, इनकी जो ये वॉल है ये ब्रस्ट करती है और हर जो है एस्कस जो है वो रिलीज हो जाता है और हर एस्कस न्यू थैलस बनाने की कैपेसिटी रखता है। तो इस तरीके से इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो देख लेते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या चीज़ें लिखी हैं। दिखा है कि sexual reproduction is a function of fungal partner. जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ये सिर्फ फंगल पार्टनर का काम होता है, एल्गल पार्टनर का इसमें कोई योगदान नहीं होता। एल्गल पार्टनर को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के समय छोड़ दिया जाता है। आगे क्या दिया है, male sex organ called spermatogonium. जो मेल स्पर्म है, जो मेल सेक्स ऑर्गन है उसको स्पर्मेटोगोनियम कहते हैं। Inside a number of non motile sperm are produce, जिसमें क्या होता है कि एक non motile sperm, non motile क्या होता है, गैमेट प्रोड्यूस होता है, which come out from the ostiole, जो कि ऑस्टियोल वो जो ऐसे मटका जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा था ना ऐसे, उस ऑस्टियोल से जो है बाहर निकलते हैं। फीमेल सेक्स ऑर्गन क्या है, इसको कार्पोगोनियम कहते हैं, which is having lower coil. ऐसे नीचे कार्पोगोनियम जो था वो कॉइल्ड था ना, उसके नीचे जो है कॉइल्ड स्ट्रक्चर होता है और अपर क्या होता है, स्ट्रेट स्ट्रक्चर होता है। अपर स्ट्रेट पोर्शन होता है जिसे कहते हैं ट्राइकोगाइनी, जो कि कॉर्टेक्स से बाहर निकलते हैं उसको क्या कहते हैं, ट्राइकोगाइनी कहते हैं। और ये ट्राइकोगाइनी जब spermatia get attach to trichogyne, जब ट्राइकोगाइनी में स्पर्मेटिया अगर अटैच जाता है and reach to the ascogonium, तब वो क्या करता है, वो जो न्यूक्लियस है, मतलब उसका जो न्यूक्लियस है वो एस्कोगोनियम में आके पहुंचता है और वहां पे फर्टिलाइजेशन होता है। विजुअलाइजेशन करते रहे कि क्या है हमारे पास, मेल ऑर्गन है, सेक्स ऑर्गन, फीमेल सेक्स ऑर्गन है। मेल सेक्स ऑर्गन से क्या बना, स्पर्मेटिया बना। स्पर्मेटिया कहाँ गया, ट्राइकोगाइनी पे गया। ट्राइकोगाइनी से वो कहाँ पहुंचा, कार्पोगोनियम में पहुंचा। कार्पोगोनियम में जब पहुंचा तो वहां पे क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ। फर्टिलाइजेशन हुआ तो जाइगोट बना। जाइगोट बनने के बाद अब आगे क्या होगा, तो diploid ascospore hyphae arises from the ascogonium. अब यहाँ से जो जाइगोट बना है वो डिप्लॉइड है। और फिर क्या किया गया है, रिडक्शनल डिवीजन अकर्स, उसके बाद इसमें रिडक्शनल डिवीजन हुआ है, एट एस्कोस्पोर्स फॉर्म हुए हैं, पहले पहले जो रिडक्शनल हुआ फिर इक्वेशनल हुआ, तो आठ जो एस्कोस्पोर मदर सेल बने हैं। Ascospore liberated from the ascus, जो ये एस्कोस्पोर्स हैं वो एस्कस से लिबरेट हो जाते हैं, मतलब फट जाते हैं और ये एस्कस रिलीज हो जाते हैं। और जब ये कॉन्टैक्ट में आते हैं न्यू कॉम्पैटिबल थैलाई, न्यू लाइक, तो थैलाई के कॉन्टैक्ट में क्यों किसी न्यू एल्गी के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो न्यू थैलाई का फॉर्मेशन होता है। तो ये हो गया आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात अगर हम कर लें तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे मेन इंपॉर्टेंस इसका ये है कि ये सॉइल फॉर्मर होते हैं, जीरो सीयर या फिर सक्सेशन को स्टार्ट करते हैं, मिट्टी का फॉर्मेशन करके सक्सेशन जैसे प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं, इनिशिएट करते हैं सक्सेशन को। जहाँ पे कभी लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती थी वहाँ पे अगर लाइकेंस ग्रो होने लग रहे हैं तो वहाँ पे वेजिटेशन जो है कहीं ना कहीं क्लाइमेक्स स्टेज तक कभी ना कभी पहुँच ही जाएगी। ये कहीं ना कहीं पे फूड के रूप में यूज़ किया जाते हैं, जानवरों के चारा के रूप में यूज़ किया जाता है इनका। लिटमस पेपर आपने जो यूज़ किया था एसिड बेस इंडिकेटर वाला कि लिटमस पेपर पे अगर मतलब ब्लू होता है तो कौन सा आपका एसिड है कि बेस है, ये वाला जो एक्सपेरिमेंट आपने लैब में किया था उसका जो लिटमस पेपर है वो भी lichen से बनता है। तो कुछ और भी मेडिसिन में भी इनका जॉन्डिस वगैरह में भी इनका यूज़ किया जाता है। तो इसके कुछ देखते हैं economic importance as food and fodder, इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है, भोजन के रूप में और जानवरों के चारे के रूप में। क्लैडोनिया रेंजीफेरा, क्लेडोनिया रेंजीफेरा जो है इसको रेंडियर मॉस भी कहते हैं। तो रेंडियर मॉस इसलिए इसको कहते हैं, ये मॉस नहीं है, ये है lichen, पर रेंडियर जो होता है, रेंडियर जो एनिमल है उसके मेनली फूड के लिए ये यूज़ किया जाता है, इसलिए इसको रेंडियर मॉस कहते हैं। तो ये मेनली कहाँ पाया जाता है, टुंड्रा रीजन में, ऐसे रीजन में जहाँ पे अदर प्लांट ग्रो भी नहीं हो सकते वहाँ पे भी, भी ये पाया जाता है। मैंने बोला था ना कि ये वहाँ पे भी ग्रो हो सकते हैं जहाँ पे नॉर्मली प्लांट एग्जिस्ट नहीं करते हैं, तो ये टुंड्रा रीजन में पाए जाते हैं और फूड और फोडर की तरह यूज़ किया जाते हैं। Parmelia is use as the food in the South India, जो पार्मेलिया है वो साउथ इंडिया में फूड की तरह यूज़ किया जाता है। और जो है कि जापान और Evernia is used in the making bread in Egypt, Egypt में जो है इवर्निया का यूज़ किया जाता है ब्रेड बनाने में। Lecanora is use to the delicious food, यहाँ पे कुछ गलत हो गया है तो इस वाले, इस वाला जो यूज़ है उसको छोड़ दीजिएगा। लेकनोरा जो है उसका यूज़ किया जाता है डिलीशियस फूड की तरह। आगे देखते हैं, लाइकेंस का यूज किया जाता है as a dye. Litmus, litmus भी तो एक प्रकार का आपका इंडिकेटर है, acid base indicator is obtain from Rocella mongnii, तो ये एक प्रकार का है। दूसरा क्या है, orchil blue dye is obtain from the Setaria and Rocella and Lecanora, तो ये ऑर्चिल डाई जो है रोसेला और लेकनोरा से पाया, पाया जाता है। Lichen is the source of a medicine medicinal property of lichen due to substance lichenin. Lichenin जो इनके अंदर सबस्टेंट पाया जाता है इसकी वजह से इनका यूज़ कहीं कहीं मेडिसिन में भी किया जाता है। अलग अलग मेडिसिन जैसे हाइड्रोफोबिया, जॉन्डिस, इन सारी चीज़ों में जो है पेल्टिजेरा, जेंथोरिया, इन सारी चीज़ों में इन सारे जो लाइकेंस है इसका यूज़ किया जाता है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लाइकेंस का सॉइल फॉर्मर्स की तरह यूज़ किया जाता है। Lichen secrete some organic acid which break rocks and the help in soil formation. Lichens जो है एक lichen एसिड का रिलीज करते हैं जो कि जो आपका रॉक्स है उसको ब्रेक करके सॉइल के फॉर्मेशन को स्टार्ट करता है। सबसे पहले कोई लाइकेंस आते हैं तो कौन से वाले आते हैं, क्रस्टोस आते हैं। क्रस्टोस को ग्रो करने के बाद आपके फोलियोज आते हैं, फोलियोज से ग्रो करने के बाद फ्रूटिकोज आते हैं, उसके बाद मॉसेज आते हैं, उसके बाद हर्ब्स, श्रब्स, श्रब्स, हर्ब्स, उसके बाद आपकी ट्रीज आती हैं। तो इस तरीके से सक्सेशन होता है। आपने सक्सेशन अगर पढ़ा होगा इकोलॉजी में तो क्या होता है कि जहाँ पे लाइफ ओरिजिनेट नहीं रहती है या फिर पहले लाइफ थी अभी वो ख़त्म हो चुकी है, तो लाइकेंस वहाँ पे लाइफ स्टार्ट करते हैं जहाँ कभी लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती थी, ज़मीन में न्यूट्रिशन भी नहीं है, तो वहाँ पे पहले क्रस्टोस लाइकेंस आते हैं, वो लाइकेंस मतलब अपना पहले आते हैं, ग्रो होते हैं, कुछ रिलीज करते हैं जिसकी वजह से थोड़ा बहुत मिट्टी बनती है। उसके बाद अगर ये मर जाते हैं, अगर इनका बॉडी डिकम्पोज होता है तो थोड़ी मिट्टी और बन जाती है, तो फोलियोज आ जाते हैं, फोलियोज भी ऐसा करते हैं, फिर फ्रूटिकोज आते हैं, फ्रूटिकोज भी ऐसा करते हैं, फिर इसी तरीके से मॉसेज आती हैं, श्रब्स आते हैं, हर्ब्स आते हैं, फिर ऐसे करते करते वहाँ पे सॉइल का फॉर्मेशन ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो अमाउंट है वो बढ़ता जाता है। और लास्ट में जो है, लास्ट में जो है कि आपका जहाँ पे क्रस्टोज lichen था, जहाँ पे बेयर रॉक थी, वहाँ पे जंगल बन जाता है, वहाँ पे ट्री जैसी कॉम्प्लेक्स वैरायटी के आप प्लांट जो हैं एग्जिस्ट करने लगते हैं। तो ये एक तरीके से वेजिटेशन स्टार्ट करने में बहुत इनका इंपॉर्टेंट रोल है, इसलिए इनको बहुत मा-, मा-, माना जाता है कि जहाँ पे पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है वहाँ पे ये ग्रो नहीं होते, तो वहाँ पे वेजिटेशन बहुत हार्ड होता है वेजिटेशन को स्टार्ट करना। उसके बाद क्या दिया है कि ये वही चीज़ दिया है कि इनके अंदर बहुत अच्छी, अ, सुगंध होती है, जिसलिए इनका यूज़ कॉस्मेटिक और परफ्यूम के लिए भी किया जाता है। मेनली इवर्निया का यूज़ किया जाता है एरोमेटिक सोप्स वगैरह बनाने में। और जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट वही है crustose, foliose, moss, shrubs, herbs, trees और जो है ट्रीज यहाँ पे इस तरीके से ग्रो होते हैं। और लास्ट स्लाइड्स में क्या है, lichens is the indicator of SO two pollution. Lichens जो है वो एसओ टू पोल्यूशन के इंडिकेटर की तरह काम किए जाते हैं। कुछ लाइकेंस पॉइजनस भी होते हैं। लाइकेंस का यूज अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में भी किया जाता है। तो इस तरीके से आपका ये यूनिट कंप्लीट हो जाता है। आप लोग को मैं स्क्रीनशॉट दे देती हूँ पूरे लाइकेंस के टॉपिक का, उस वाले यूनिट का भी और इसका भी। तो पता नहीं मुझे, मैंने उस आपको उस, अ, लेक्चर में, अ, स्क्रीनशॉट लेने का टाइम दिया था कि नहीं। तो ये फर्स्ट है, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, और ये नेक्स्ट स्लाइड, ये उसके बाद वाली स्लाइड, फिर ये क्लासिफिकेशन, एस्कोलाइकेंस, बेसिडियो और deuterolichens, classification on the basis of the homoisomerous and heteroisomerous, और ये फिगर था होमोआइसोमेरस और हेटेरोआइसोमेरस का। फिर ये इंटरनल मॉर्फोलॉजी थी, क्रस्टोस, फोलियोज और फ्रूटिकोज, ये क्रस्टोस लाइकेंस, ये फोलियोज लाइकेंस, और लास्ट में यहाँ पे फ्रूटिकोज, यहाँ पे यू भी होना चाहिए, फ्रूटिकोज लाइकेंस, और ये आपका फिगर, ये आपका इंटरनल सरफेस की हेडिंग कौन-कौन सी होती है। उसके बाद ये रिप्रोडक्शन इन लाइकेंस के बारे में बातें, एसेक्सुअल और फिर सेक्सुअल का ये फिगर, सेक्सुअल के फिगर के बाद ये क्या है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पूरा आपको डिटेल में दिया गया है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस दी गई है, और ये भी इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस का स्लाइड है, और ये भी इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस का स्लाइड है। तो इस तरीके से ये टॉपिक खत्म हो जाता है लाइकेंस, और हमने माइकोराइजा भी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे, तो माइकोराइजा भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपकी ये यूनिट खत्म हो जाएगी। तो मिलते हैं with the topic of the mycorrhiza in the next video. तब तक पढ़ाई करते रहिए, रिवीजन करना इंपॉर्टेंट है, वो करते रहिएगा। All the very best.